Manipur में एक बार फिर से स्थिति हाथ से बाहर निकलती दिख रही है। तेईस सितंबर को प्रदेश से दो बच्चों का वीडियो और फोटो वायरल होने के बाद एक बार फिर हिंसा का माहौल बन गया है। हजारों की संख्या में महिलाओं ने इम्फाल ईस्ट जिले के खुराई इलाके में मशाल जलाकर रैली निकाली है। क्या है पूरा मामला, आइए देखते हैं। Manipur में दो छात्रों की जान जाने की खबर के बाद पिछले एक हफ्ते से प्रदर्शन जारी है। उनतीस सितंबर की रात हजारों की संख्या में महिलाओं ने इम्फाल ईस्ट जिले के खुराई इलाके में मशाल जलाकर रैली निकाली। हालांकि सुरक्षा बलों ने उन्हें लामलोंग के पास रोक दिया। पूरी रात पुलिस के साथ महिलाओं के बीच टकराव भी चलता रहा। तेईस सितंबर को दोनों छात्रों के फोटो वीडियो वायरल हो गए थे, जिसके बाद तनाव बढ़ गया है। सत्ताईस सितंबर को लोगों ने Manipur के थाउबल जिले में बीजेपी कार्यालय को फूंक दिया। मौजूदा हालात को देखते हुए सरकार ने इम्फाल में बीजेपी दफ्तर की सुरक्षा में सीआरपीएफ, आरएएफ तैनात कर दिए हैं। शुक्रवार को इम्फाल पूर्व और इम्फाल पश्चिम के जिलों में सुबह पांच बजे से सुबह ग्यारह बजे तक कर्फ्यू में ढील दी गई थी। शनिवार को पांच बजे से दोपहर दो बजे तक कर्फ्यू में छूट दी गई है। हालांकि विपक्ष लगातार PM modi पर Manipur को लेकर हमलावर हैं। विपक्ष का कहना है कि आखिर PM modi Manipur क्यों नहीं जा रही हैं। Manipur के हालात कब सही होंगे, इसका इंतजार सभी को है। db live ki report.